genelia Deshmukh ने बताया अपने रिलेशनशिप का Success Mantra, बताया किस तरीके से उनके रिलेशनशिप को हो चुके हैं इतने लंबे साल और उसके बाद में साथ में रोमांस करते हुए नजर आते हैं ये दोनों बॉलीवुड के कपल। नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज़ का डिजिटल प्लेटफॉर्म और मैं हूं आपके साथ प्रिया। जेनेलिया और riteish deshmukh, जी हाँ, genelia deshmukh और riteish deshmukh जो कि अक्सर साथ में दिखाई देते हैं। इन दोनों कपल्स को जो है बहुत ही लंबे समय से जो है साथ में देखा जा रहा है। ना ही केवल इतना, ये उन कपल्स में से है जो कि इतने लंबे टाइम तक सर्वाइव कर पाए हैं एक दूसरे के साथ। तुझे मेरी कसम फिल्म में दो हज़ार दो में दोनों साथ में मिले थे और उसके बाद से दोनों ने नौ साल तक डेट किया था और दो हज़ार बारह में शादी भी कर ली थी। दो हज़ार चौदह में उनकी ज़िंदगी में एक नन्हा सा राजकुमार भी आया था और उसके बाद उनकी ज़िंदगी में जो है उतार चढ़ाव आते रहे, मगर दोनों ने एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ा, जिसको लेके दोनों ही काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट में रहते हैं। अपनी रिलेशनशिप के लिए काफ़ी ज़्यादा सुर्खियाँ बटोरते हैं ये दोनों कपल। इसी बीच में कई सारे लोगों के रिलेशनशिप्स टूटे, कुछ लोगों के ब्रेकअप्स हुए, कुछ लोगों की शादियाँ टूटी, डिवोर्स हुए, मगर फिर भी इन दोनों का साथ में रहना एक अच्छा खासा एग्जाम्पल है रिलेशनशिप को सही तरीके से चलाने का। इसी बीच में जेनेलिया ने किया जिक्र कि वो किस तरीके से अपने रिलेशनशिप को अच्छे से चलाती हैं, क्या है उनका सीक्रेट मंत्र। उन्होंने कहा कि कम्युनिकेशन और रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं किसी भी रिलेशनशिप में और किसी भी रिलेशनशिप को सही तरीके से चलाने के लिए ये दोनों चीज़ें बहुत ही ज़्यादा अहम होती है। इनके बिना रिश्ता टूटने के आसार भी हो जाते हैं। इसी के अलावा जब उनसे पूछा गया कि आप जो रील्स पे, जो पोस्ट के ज़रिए जो है अपने फैंस को अपने रिलेशनशिप के बारे में दिखाती हैं, उससे आपकी लाइफ पे क्या इफेक्ट पड़ता है, जिसको लेकर जेनेलिया ने जवाब दिया कि मुझे कोई भी वैलिडेशन की ज़रूरत नहीं है कि कोई मेरे बारे में क्या सोचता है, बट हाँ, ये पीआर का काम करता है हम दोनों के रिलेशनशिप को लेके और हमें भी अच्छा लगता है कि हम अपने आप को, हमारे बॉन्ड को जो है इस तरीके से दिखाते पा रहे हैं। आपको बता दें, जेनेलिया ने जाने तू जाने ना जैसी फिल्में, मस्ती, फोर्स जैसी कई सारी फिल्में की हैं। इसी बीच में जो है आने वाले वक्त में उनकी Trial Period आने वाली है, जिसमें दिखाई देने वाली हैं वो एक सिंगल मदर के किरदार में, जिसमें उनके साथ उनके पति का किरदार निभाएंगे एक, एक बहुत ही ज़्यादा दिग्गज कलाकार जिनका नाम मानव है। और दोनों के बीच की केमिस्ट्री को पर्दे पर देखने के लिए इस फिल्म को बिल्कुल भी मिस ना करें। ऐसी और तमाम खबरों के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। धन्यवाद।